Hello friends, welcome back to my channel, this is Ritesh. आज इस वीडियो में हम अपनी एक web application code करेंगे, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हम यहाँ पे जो web application code करने वाले हैं वो एक ऑथेंटिकेशन एप्लीकेशन है। इसका मतलब ये हुआ कि यूज़र्स वहाँ पे रजिस्टर कर सकते हैं, लॉगिन कर सकते हैं और अपनी प्रोफाइल इंफॉर्मेशन को भी देख सकते हैं। ये जो प्रोफाइल इंफॉर्मेशन की एपीआई है ये एक सिक्योर्ड एपीआई है। इसका मतलब ये है कि जब तक यूज़र login नहीं करेगा तब तक वो अपनी प्रोफाइल इंफॉर्मेशन नहीं देख सकता। एक बार जब यूज़र login कर लेता है तो login करने के बाद उसको एक Access token मिलता है और ये जो Access token होता है ये एक प्रूफ है कि यूज़र ने login किया है। तो जो प्रोफाइल इंफॉर्मेशन की एपीआई है उसके अंदर यूज़र को Access token पास करना पड़ेगा। अभी ये सब कैसे होने वाला है इस वीडियो में आपको सब कुछ पता चल जाएगा। कोड स्टार्ट करने से पहले दो तीन इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। सबसे पहला पॉइंट ये है कि हम यहाँ पे एक प्रोजेक्ट इनिशिएट कर लेते हैं। तो यहाँ पे प्रोजेक्ट इनिशिएट करने के लिए मैं सिंपल सा npm init की कमांड रन कर रहा हूँ। कमांड को रन करने के बाद मेरे को यहाँ पे कुछ डिटेल्स देनी है। मैंने अपनी डिटेल्स एंटर करी और उसके बाद एंटर एंटर करता गया और फाइनली मेरा प्रोजेक्ट इनिशिएट हो गया। प्रोजेक्ट इनिशिएट होने के बाद वहाँ पे एकदम सिंपल सा पैकेज डॉट जेसन फाइल ही मिलती है आपको। तो हम यहाँ पे क्या करते हैं, एक रीडमी फाइल बना लेते हैं। रीडमी में हम प्रोजेक्ट की डिटेल्स को ऐड कर देते हैं कि ये प्रोजेक्ट करता क्या है। उसके अलावा हम यहाँ पे फोल्डर स्ट्रक्चर को भी डिफाइन कर देते हैं कि हमारे फोल्डर्स कौन कौन से होंगे। जैसे कि हमारा एसआरसी का फोल्डर होगा जिसके अंदर हमारा सारा का सारा सोर्स कोड होगा। एसआरसी के अंदर हम बाकी मॉड्यूल्स को बनाएंगे जैसे कि controller, services, data access objects and so on. हम जब पासवर्ड को सेव करते हैं तो हम कभी भी प्लेन टेक्स्ट में सेव नहीं करते, हम हमेशा पासवर्ड को हैश करके सेव करते हैं। हम यहाँ पे कोई भी हैशिंग फंक्शन यूज कर सकते हैं जैसे कि M D five, S H A या फिर कोई और। पर जो इंडस्ट्री स्टैंडर्ड हैशिंग फंक्शन है पासवर्ड को सेव करने के लिए वो है bcrypt। तो हम यहाँ पे bcrypt एल्गोरिथम को यूज करेंगे अपना पासवर्ड सेव करने के लिए। हम यहाँ पे एल्गोरिथम को खुद इंप्लीमेंट नहीं करने वाले, हम तो एक्सटर्नल मॉड्यूल्स को यूज़ करने वाले हैं अपने पासवर्ड को हैश करने के लिए। अभी पता चलेगा आपको। सेकंड पॉइंट ये है कि हम यहाँ पे Access token जो जनरेट करेंगे वो एक jwt token होगा। तो अगर आपको jwt tokens के बारे में थोड़ा सा भी डाउट है तो इस पे मैंने अलग से डिटेल्ड वीडियो बना रखा है। ये सारे के सारे वीडियोस आपको एक प्लेलिस्ट में अवेलेबल है, ये प्लेलिस्ट का लिंक है और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आपको लिंक मिल जाएगा। मैं ये एज्यूम करके चल रहा हूँ कि आपको जेसन वेब टोकन्स की थ्योरी के बारे में पता है। तो अगर थ्योरी के बारे में पता है तो हमें यहाँ पे टोकन जनरेट करना है और टोकन को वैलिडेट करना है। ये दोनों काम करने के लिए हम खुद नहीं करते, हम एक्सटर्नल मॉड्यूल को यूज करते हैं। उसके अलावा हम यहाँ पे एक्सप्रेस फ्रेमवर्क को यूज कर रहे हैं तो हमें एक्सप्रेस मॉड्यूल भी चाहिए। और जो हमें फोर्थ डिपेंडेंसी है वो है एरर्स मॉड्यूल। ये जो एरर्स मॉड्यूल है ये हमें एरर हैंडलिंग में मदद करता है। तो ये चार डिपेंडेंसीज है हमारे प्रोजेक्ट की, हम इनको इंस्टॉल कर लेते हैं। इंस्टॉल करना तो बिल्कुल सिंपल सा है, npm install जो भी इनका नाम है वो and then hyphen hyphen save. Save करने से ये सारी की सारी डिपेंडेंसीज हमारे प्रोजेक्ट में ऐड हो जाती हैं। अभी पिछले दो तीन वीडियो में हमने ये समझा था कि हम अपनी web application को कैसे स्ट्रक्चर करते हैं और स्ट्रक्चर करने के बाद हम अपनी web application को कैसे इंडिविजुअल मॉड्यूल्स में ब्रेक कर सकते हैं और एक लेयर में अरेंज कर सकते हैं। अगर आपने ये वीडियो मिस कर दिया है तो इसका लिंक भी यहीं कहीं और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। आपको मैं ये रिक्वेस्ट करूँगा कि ये कोड प्रैक्टिकल करने से पहले आप एक बार कंसेप्ट्स को अगर आपको समझना है तो आप ये सारे वीडियोस जाके चेकआउट कर लो। मैं तो आपको यहीं मिलने वाला हूँ, पॉज कर लो, उनको जाके देख लो पहले, फिर वापस आके ये वाला देख लेना। तो उसी के कंटिन्यूएशन में जो हमारे पास web application है, हमारी web application में ये सारे मॉड्यूल्स होंगे। ये सारे के सारे मॉड्यूल्स एक लेयर में अरेंज्ड है। यहाँ पे जो सबसे लेफ्ट में है वो है कंट्रोलर्स। कंट्रोलर्स ऐसे मॉड्यूल्स होते हैं जो कि रिक्वेस्ट हैंडलिंग के काम आते हैं, एच टी टी पी हैंडलिंग के काम आते हैं। उसके अलावा हमारे पास यहाँ पे एक सर्विस लेयर है। सर्विस लेयर में हमारे एप्लीकेशन का सारा लॉजिक होता है, सारा का सारा दिमाग वही है। और सबसे लास्ट में हमारे पास यहाँ पे डाटा एक्सेस ऑब्जेक्ट्स हैं। डाटा एक्सेस ऑब्जेक्ट्स ऐसे ऑब्जेक्ट्स होते हैं जो कि हमें डाटाबेस से डाटा को क्वेरी करने में या फिर सेव करने में हेल्प करते हैं। हम कंट्रोलर से सर्विसेज को कॉल करते हैं और सर्विसेज हमारी डाटा एक्सेस ऑब्जेक्ट्स को कॉल करती है और इस तरीके से हमारा प्रोसेस फ्लो चलता है। जब हमने सारे मॉड्यूल्स का ब्लूप्रिंट तैयार कर दिया है तो उसके बाद हम वन बाय वन मॉड्यूल्स को पिक करते हैं और कोड करना स्टार्ट कर देते हैं। कोड करने के लिए मैं स्टार्ट करता हूँ कंट्रोलर से और सबसे पहले मैं एरर मिडलवेयर को पिक करके उसको कोड करना स्टार्ट करता हूँ। ये वाला मॉड्यूल को कोड करना बहुत ही सिंपल सा है। हमें यहाँ पे एक फंक्शन डिफाइन करना है। फंक्शन के अंदर चार आर्ग्यूमेंट्स होंगे। फर्स्ट आर्ग्यूमेंट जो है वो एरर ऑब्जेक्ट है, then request, response and then next. हमें यहाँ पे जो भी एरर मिली है हम एरर ऑब्जेक्ट में से प्रॉपर्टीज़ को निकाल रहे हैं, जैसे कि एरर का मैसेज क्या है या फिर स्टेटस कोड क्या है या फिर और भी बहुत सारी प्रॉपर्टीज़ को हम यहाँ पे निकाल रहे हैं। और अगर हमें एरर ऑब्जेक्ट में प्रॉपर्टीज़ नहीं मिलती तो हम यहाँ पे डिफॉल्ट वैल्यूज़ को यूज़ कर रहे हैं। और एक बार हम जब सारी प्रॉपर्टीज़ को निकाल देते हैं एरर ऑब्जेक्ट से, उसके बाद हम अपने क्लाइंट को अप्रोप्रिएट रेस्पॉन्स बना के सेंड कर रहे हैं। तो इस तरीके से क्या हुआ कि हमारा एप्लीकेशन की सारी एरर्स को हमने एक ही जगह पे हैंडल कर दिया। और अगर कल को मुझे अपने एरर को चेंज करना है, एरर फॉर्मेट को चेंज करना है, तो मुझे सिर्फ एक ही जगह पे चेंज करने की जरूरत है। फंक्शन को डिफाइन करने के बाद मैं इस फंक्शन को एक्सपोर्ट कर देता हूं अपने मॉड्यूल से, तो हमारा ये वाला मॉड्यूल डन। फिर नेक्स्ट में मैं क्या करता हूं, एक इंडेक्स फाइल बनाता हूं जो कि हमारी एप्लीकेशन का एंट्री पॉइंट होगा। जो भी node js हमारे कोड को रन करेगा सबसे पहले इसी फाइल को रन करेगा। और यहाँ पे हम अपनी एप्लीकेशन को सेटअप करेंगे, मतलब कि हमें अपना सर्वर रन करना होगा, जो भी हमें राउट हैंडलिंग करनी है, जो भी कॉन्फ़िगरेशन करना है अपनी एप्लीकेशन के लिए, वो सारा का सारा कॉन्फ़िगरेशन ये वाली मॉड्यूल के अंदर होने वाला है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे एक्सप्रेस को इंपोर्ट कर रहा हूँ। एक्सप्रेस को इंपोर्ट करने के बाद मैंने यहाँ पे एक ऐप ऑब्जेक्ट बनाया। ऐप ऑब्जेक्ट बनाने के बाद मैं यहाँ पे कंट्रोलर्स को इंपोर्ट कर रहा हूँ। कंट्रोलर्स को इंपोर्ट करने के बाद कंट्रोलर्स ने हमें एक राउटर ऑब्जेक्ट दिया है। ये जो राउटर ऑब्जेक्ट है इसको मैं अपने ऐप ऑब्जेक्ट पे कॉन्फ़िगर कर देता हूँ इस माउंट पॉइंट पे। अगर यहाँ पे आपको ये डाउट है कि ये माउंट कैसे हो रहा है तो ये वीडियो दो वीडियो पहले मैंने बना रखा है, प्लेलिस्ट में सारे वीडियोस अवेलेबल हैं, आप जाके देख सकते हो। राउटर कॉन्फ़िगर करने के बाद मैं यहाँ पे एरर मिडलवेयर को भी कॉन्फ़िगर कर देता हूँ। तो एरर मिडलवेयर हमें सबसे लास्ट में रखना है। पूरी एप्लीकेशन में जितनी भी हैंडलिंग हो रही है, अगर वहाँ पे कोई भी एरर आ रही है तो सबसे लास्ट में ये वाला कॉल होगा। उसके बाद ये सब करने के बाद हमें यहाँ पे एप्लीकेशन को स्टार्ट करना है। तो मैं यहाँ पे सर्वर स्टार्ट करने के लिए ऐप डॉट लिसन कर रहा हूँ। अब जब हम सर्वर को स्टार्ट करते हैं तो हमें एक पोर्ट नंबर देना पड़ता है। अब यहाँ पे मैं पोर्ट नंबर को हार्ड कोड भी कर सकता हूँ, जैसे कि मैं यहाँ पे कर रहा हूँ। पर यहाँ पे हम पोर्ट नंबर को हार्ड कोड करते हैं तो ये एक थोड़ी सी गलत बात है। हमें कभी भी इस टाइप की चीज़ों को हार्ड कोड नहीं करना चाहिए। हम क्या करते हैं, यहाँ पे एनवायरनमेंट वेरिएबल्स का यूज़ करते हैं। तो जब हम अपनी एप्लीकेशन को स्टार्ट करेंगे तो एक पोर्ट का एनवायरनमेंट वेरिएबल सेट कर देंगे और वो सेम टू सेम वेरिएबल हम यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं। तो इस तरीके से हमारी एप्लीकेशन पूरी मॉड्यूलर बन गई। जैसे कि मैंने आपको बताया था, हमारे एप्लीकेशन का कोड कभी भी पोर्ट पे डिपेंड नहीं होता। हम किसी भी पोर्ट पे अपनी एप्लीकेशन को रन करें वो सेम तरीके से बिहेव करेगी। तो इस तरीके से हमारी index dot J S file ready है। इसको हम क्लोज कर देते हैं और आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट मैं क्या करता हूँ, कंट्रोलर्स को कोड करता हूँ। तो सबसे पहले हमारे एप्लीकेशन में एक ही कंट्रोलर होगा। इस एक कंट्रोलर में हम तीन एपीआईज बनाने वाले हैं, login, रजिस्ट्रेशन और यूजर प्रोफाइल। तो हमारे कंट्रोलर में क्या होता है, हमारे कंट्रोलर में हम राउट हैंडलर्स को डिफाइन करते हैं। राउट हैंडलर्स ऐसे फंक्शन होते हैं जो कि किसी एक पर्टिकुलर एचटीटीपी रिक्वेस्ट को हैंडल करते हैं। जैसे कि अगर मेरे पास रजिस्ट्रेशन के लिए एचटीटीपी रिक्वेस्ट आई है तो उसको हैंडल करने के लिए मैं यहाँ पे एक रजिस्ट्रेशन वाला फंक्शन बना देता हूँ। सबसे पहले मुझे यहाँ पे रजिस्ट्रेशन फंक्शन में डाटा वैलिडेशन करना है। यूज़र मुझे जो भी डाटा सेंड कर रहा है वो डाटा सही भी है या नहीं है, इस टाइप की चीज़ों को मैं यहाँ पे वैलिडेट करूँगा। और अगर मेरा वैलिडेशन फेल होता है तो मैं यहाँ पे एरर थ्रो कर दूंगा, जैसे कि मैंने यहाँ पे कर रखा है। तो यहाँ पे हम एरर्स वाले मॉड्यूल को यूज़ करते हैं। एरर्स मॉड्यूल जो है वो हमें यूटिलिटी फंक्शन प्रोवाइड करता है, जैसे कि मैंने यहाँ पे क्रिएट फंक्शन को कॉल किया है। तो जब मैं यहाँ पे क्रिएट फंक्शन को कॉल कर रहा हूँ तो वो हमें एक एरर ऑब्जेक्ट निकाल के देता है और ये सेम एरर ऑब्जेक्ट को मैं यहाँ पे नेक्स्ट में आर्ग्यूमेंट की तरह पास कर रहा हूँ। डाटा वैलिडेशन करने के बाद मैं यहाँ पे रजिस्ट्रेशन के लिए सर्विस मॉड्यूल को डेलीगेट कर रहा हूँ। मतलब कि कंट्रोलर के अंदर हमें सिर्फ राउट हैंडलिंग का काम करना है। उसके बाद मैं यहाँ पे सर्विस लेयर को कॉल कर रहा हूँ और सर्विस लेयर की ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि यूजर को रजिस्टर करके मुझे दे। अगर यूजर के रजिस्ट्रेशन में कोई भी एरर आती है तो सर्विस मॉड्यूल एरर थ्रो कर सकता है, जिसको हमारा एरर हैंडलर कैच कर लेगा। रजिस्ट्रेशन करने के बाद सर्विस ने मुझे जो भी रिटर्न करा है उसको मैं एज इज क्लाइंट को रेस्पॉन्स सेंड कर रहा हूँ। तो ये हमारा रजिस्ट्रेशन फंक्शन डन हो गया। इसके बाद मैं login फंक्शन पे मूव ऑन करता हूँ और login फंक्शन को कोड करता हूँ। अगेन सेम प्रोसेस है। सबसे पहले हमें डाटा वैलिडेशन करना है, उसके बाद मुझे यहाँ पे सर्विस को कॉल करना है और सर्विस मुझे टोकन जनरेट करके देगी और उसके बाद वो टोकन को मैं एज इज क्लाइंट को रिटर्न कर रहा हूँ। और लास्ट में मुझे यहाँ पे प्रोफाइल फंक्शन कोड करना है। तो प्रोफाइल फंक्शन कोड करने से पहले आपको एक इंपॉर्टेंट पॉइंट बताता हूँ। जो यूजर की प्रोफाइल है, यूजर की प्रोफाइल को हम कैसे निकाल सकते हैं? या तो हम यूजर की आईडी को यूज करके उसकी प्रोफाइल निकाल सकते हैं, या फिर यूजर के ईमेल को यूज करके उसकी प्रोफाइल निकाल सकते हैं। अब आप ये थोड़ा सा सोचो कि ये दोनों की दोनों प्रॉपर्टीज आपको यहाँ पे प्रोफाइल में कैसे मिलेगी। इमेजिन करो कि मैं एक यूजर हूँ, मैंने रजिस्ट्रेशन किया और फिर मैंने लॉगिन किया। अब लॉगिन करने के बाद तो मुझे यहाँ पे सिर्फ एक Access token मिला है और जब मैं प्रोफाइल फैच करने जाता हूँ तो मैं ये Access token सर्वर को सेंड करता हूँ और सर्वर मुझे प्रोफाइल रिटर्न कर देता है। तो सर्वर को कैसे पता चलता है कि मेरी यूजर की प्रोफाइल निकाल के लानी है? हो सकता है कि आपके यूजर की प्रोफाइल निकाल के लानी हो। तो ये जो इन्फॉर्मेशन है इसको हम टोकन में इंकोड करते हैं। मेरी यूजर आईडी, मेरे यूजर के रोल्स, ईमेल, कोई भी इंफॉर्मेशन हो हम जेसन वेब टोकन में इंकोड कर सकते हैं। और जब हम टोकन को वैलिडेट करते हैं तो ये सारी इंफॉर्मेशन को हम निकाल के रिक्वेस्ट ऑब्जेक्ट पे सेट कर देते हैं। तो यहाँ पे प्रोफाइल फंक्शन में मैं रिक्वेस्ट ऑब्जेक्ट से यूजर आईडी निकाल के सर्विस को कॉल कर रहा हूँ और सर्विस मुझे प्रोफाइल रिटर्न कर रही है जिसको मैं क्लाइंट को सेंड कर रहा हूँ। अगर आपको अभी ये डाउट है कि ये रिक्वेस्ट ऑब्जेक्ट के अंदर कैसे यूजर आईडी मिल गई तो दो सेकंड वेट करो। अगला जो मॉड्यूल हम कोड करने वाले हैं वो है हमारा ऑथेंटिकेशन मिडलवेयर। मिडलवेयर ऐसे फंक्शन होते हैं जो कि राउट हैंडलर से पहले कॉल होते हैं। एक एचटीटीपी रिक्वेस्ट राउट हैंडलर्स तक पहुंचती है उससे पहले उस रिक्वेस्ट के साथ क्या होना चाहिए ये हम मिडलवेयर में डिफाइन करते हैं। ये जो मिडलवेयर है ये हमारे यूजर के Access token को वैलिडेट करेगा। तो इसमें भी हमें एक फंक्शन बनाना है। फंक्शन के अंदर तीन आर्ग्यूमेंट्स होंगे, request, response, next. Request object से मैं यहाँ पे ऑथराइजेशन हेडर निकाल के लेके आ रहा हूँ। ऑथराइजेशन हेडर अगर मुझे नहीं मिलता तो एरर थ्रो कर दो। अगर ऑथराइजेशन हेडर करेक्ट फॉर्मेट में नहीं है तो भी एरर थ्रो कर दो। उसके बाद मैं यहाँ पे जो Access token है उसको वैलिडेट कर रहा हूँ। Access token को वैलिडेट करने के लिए मुझे यहाँ पे जेसन वेब टोकन मॉड्यूल की नीड पड़ेगी। ये मॉड्यूल हमने ऑलरेडी अपनी एप्लीकेशन में एज ए डिपेंडेंसी ऐड कर दिया है, तो मैंने यहाँ पे इसको इंपोर्ट कर लिया है। इंपोर्ट करने के बाद मैं यहाँ पे इस मॉड्यूल के वेरीफाई फंक्शन को कॉल करके अपने टोकन को वेरीफाई कर सकता हूँ। अगर टोकन वेरिफिकेशन में कोई भी दिक्कत आती है तो हमें एरर मिलेगी जिसको मैंने यहाँ पे कैच कर रखा है, और एरर को कैच करके मैं यहाँ पे नेक्स्ट को कॉल कर रहा हूँ। अगर हमारा टोकन वैलिड है तो हमें यहाँ पे वैलिडेशन के बाद पेलोड ऑब्जेक्ट मिलता है। ये जो पेलोड ऑब्जेक्ट होता है इसके अंदर हम सारी प्रॉपर्टीज को डिफाइन करते हैं, जैसे कि यूजर की आईडी हो गई, यूजर के रोल्स हो गए और भी बहुत सारी चीजें। तो यहाँ पे मेरे पास पेलोड ऑब्जेक्ट जो मिला है उसको मैंने निकाल के रिक्वेस्ट पे सेट कर दिया है। तो अब आपको ये समझ में आ रहा होगा कि यहाँ पे जो मैंने रिक्वेस्ट ऑब्जेक्ट पे जो प्रॉपर्टी सेट करी है ये सेम प्रॉपर्टी को मैं वहाँ पे कंट्रोलर में यूज कर रहा हूँ। तो इस तरीके से हमारा कंट्रोलर्स वाला पार्ट भी डन हो गया है। कंट्रोलर वाली लेयर कंप्लीट होने के बाद हम यहाँ पे सर्विस लेयर पे मूव ऑन करते हैं और हमारे पास यहाँ पे एक ही सर्विस होगी, ऑथ सर्विस। ऑथ सर्विस के अंदर तीन फंक्शंस होंगे हमारे तीन यूज केस को हैंडल करने के लिए। तो अगेन हम यहाँ पे सर्विस लेयर में अपनी एप्लीकेशन का लॉजिक लिखते हैं। तो यहाँ पे हमें तो यहाँ पे हमें रजिस्ट्रेशन के टाइम पे ये चेक करना होगा कि यूज़र ने पहले रजिस्टर तो नहीं किया है सेम ईमेल को यूज़ करके। हमारे ईमेल्स हमारे सिस्टम में यूनिक होने चाहिए। उसके अलावा लॉगिन करने के बाद हमें यहाँ पे टोकन जनरेट करके देना है। तो उसके लिए मैं यहाँ पे जेसन वेब टोकन मॉड्यूल को इंपोर्ट कर रहा हूँ। तो फटाफट से ये तीनों फंक्शंस को code कर देते हैं। सबसे पहले हम login को code करते हैं। तो login में हमारे पास यहाँ पे ईमेल और पासवर्ड आया है। ईमेल को यूज़ करके मैं यहाँ पे यूज़र निकाल के लेके आ रहा हूँ कि कौन सा यूज़र login करने का ट्राई कर रहा है। अब यूज़र के बाद अगर उसका पासवर्ड सही है तो ही हमें टोकन जनरेट करके देना है। तो जो पासवर्ड हमें यहाँ पे रिक्वेस्ट में मिला है और जो पासवर्ड यहाँ पे हमने सेव कर रखा है हैश फॉर्म में, वो दोनों सेम होने चाहिए। उसके लिए हम यहाँ पे bcrypt को यूज कर रहे हैं। bcrypt में एक वेरीफाई फंक्शन है जिसको मैंने यहाँ पे कॉल कर रखा है, जो कि हमें तो पासवर्ड वेरिफिकेशन करके देता है। अगर हमारा पासवर्ड वेरीफाई नहीं होगा तो तो क्या, तो हमें एरर थ्रो करनी है कि यार अनऑथेंटिकेटेड। उसके बाद अगर हमारा पासवर्ड करेक्ट है तो हमें यहाँ पे टोकन जनरेट करना है। टोकन जनरेशन के टाइम पे जैसे कि मैंने आपको बताया था, हम यहाँ पे अपनी प्रॉपर्टी सेट कर सकते हैं पेलोड ऑब्जेक्ट में। सबसे पहले तो हमें यहाँ पे यूजर आईडी सेट करनी है। यूजर आईडी के अलावा हमें यहाँ पे टोकन की भी एक्सपायरी सेट करनी है। तो मैं यहाँ पे 60 मिनट्स की एक्सपायरी सेट कर रहा हूँ। आप यहाँ पे कोई भी वैल्यू चूज कर सकते हो। ये जो वैल्यू मैं यहाँ पे सेट कर रहा हूँ ये सेकंड्स में है। टोकन जनरेशन के टाइम पे हमें एक सीक्रेट की देनी होती है। ये जो सीक्रेट की है ये हमारे सर्वर में कॉन्फ़िगर्ड होती है, तो इसको भी हमने अपने एनवायरनमेंट वेरिएबल में कॉन्फ़िगर करके रखा है, जैसे कि हमने पोर्ट को रखा हुआ था। जेसन वेब टोकन मॉड्यूल ने मुझे access token जनरेट करके दे दिया और वो सेम access token मैं यहाँ पे रिटर्न कर रहा हूँ सर्विस से। Login होने के बाद हम यहाँ पे रजिस्ट्रेशन वाले फंक्शन पे फोकस करते हैं। रजिस्ट्रेशन वाला फंक्शन बिल्कुल सिंपल सा है। यहाँ पे हमें दो इंपॉर्टेंट काम करना है। नंबर वन, हमें ये चेक करना है कि ये सेम ईमेल को यूज करके यूजर ने पहले रजिस्टर तो नहीं किया है। और नंबर टू, जब भी हम यूजर को सेव करने जाएंगे, यूजर को सेव करने से पहले हमें उसके पासवर्ड को हैश करना है। ये दो इंपॉर्टेंट काम है हमारे यहाँ पे इस वाले फंक्शन में। वो मैंने यहाँ पे code कर दिया और उसके बाद ये फंक्शन डन हो गया और मैंने यहाँ पे जो भी यूजर रजिस्टर हुआ है वो सेम यूजर एंटिटी को रिटर्न कर दिया है। अब थर्ड जो हमारा फंक्शन है वो है यूजर प्रोफाइल निकालने का फंक्शन। तो यहाँ पे यूजर प्रोफाइल के लिए तो मैं सिंपल सा डाओ ऑब्जेक्ट को कॉल कर रहा हूँ। डाओ ऑब्जेक्ट ने मुझे यूजर प्रोफाइल निकाल के दी और वो सेम यूजर प्रोफाइल मैंने क्लाइंट को रिटर्न कर दी। अब एक चीज इंपॉर्टेंट बात यह है कि ये जो सर्विस लेयर है, सर्विस लेयर की रिस्पॉन्सिबिलिटी सिर्फ उतनी ही है जितनी होनी चाहिए। डेटाबेस से इंटरेक्शन करने की सारी की सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी डाओ ऑब्जेक्ट्स की है। तो सर्विस ऑब्जेक्ट्स ने डाओ ऑब्जेक्ट्स को कॉल किया है यूजर को सेव करने के लिए या फिर यूजर की डिटेल्स निकालने के लिए। तो जो हमारा प्रोसेस फ्लो बनता है वो कैसे बनता है? कंट्रोलर का काम सिर्फ प्रोटोकॉल हैंडलिंग का है, डाटा वैलिडेशन का है, क्लाइंट को एरर थ्रो करना। सर्विस ने अपना काम कर दिया कि यार ईमेल यूनिक होना चाहिए, पासवर्ड को हैश करना है। अगर इसके अलावा और भी कोई कॉम्प्लेक्स लॉजिक है तो वो भी हम सर्विस लेयर में ही लिखेंगे। और सर्विस के बाद डेटाबेस से इंटरेक्शन करने का काम हमारे डाटा एक्सेस ऑब्जेक्ट्स का होता है। सर्विस लेयर कोड करने के बाद हम यहाँ पे डाओ लेयर पे मूव ऑन करते हैं। हमारे पास यहाँ पे एक simple single data access object होगा जो कि यूजर एंटिटी को मैनेज करेगा। यूजर की टेबल में यूजर की डिटेल्स को सेव करना या फिर क्वेरी करना, वो सिर्फ इस डाओ ऑब्जेक्ट का काम है। पूरी एप्लीकेशन में अगर किसी को भी यूजर टेबल से डाटा निकालना है या फिर यूजर टेबल में डाटा सेव करना है तो उसको इस ऑब्जेक्ट से इंटरेक्शन करना चाहिए। हमारे जो डाटा एक्सेस ऑब्जेक्ट है उसके अंदर किस किस टाइप के फंक्शंस होंगे, इसके अंदर तीन फंक्शंस होंगे। नंबर वन, एक तो यूजर को सेव करना है। नंबर टू, एक यूजर की इंफॉर्मेशन निकाल के लेके आनी है उसकी आईडी के बेसिस पे। नंबर थ्री, एक यूजर की इंफॉर्मेशन निकाल के लेके आनी है उसकी प्रोफाइल ईमेल के बेसिस पे। ये दोनों फंक्शंस हम कहाँ पे यूज कर रहे हैं आपको समझ में आया होगा। ये दोनों फंक्शंस को हम यहाँ पे सर्विस वाली लेयर में यूज कर रहे हैं। अब डेटाबेस में सेव करने के लिए आपको क्वेरी करना पड़ता है। जब तक आपको समझ में नहीं आएगा कि क्वेरी क्या होता है, टेबल क्या होती है, तब तक थोड़ा सा शायद डिफिकल्ट हो। तो फिलहाल के लिए मैं यहाँ पे डेटाबेस में डाटा को सेव नहीं करूंगा। फिलहाल के लिए मैं यहाँ पे सारा का सारा डाटा इन मेमोरी में रख रहा हूँ। तो यहाँ पे मैं यूजर्स को एक एरे में सेव कर रहा हूँ और एरे में सेव करने के बाद मैं यहाँ पे एरे में से यूजर को फाइंड आउट करने के लिए लूप चला के जो भी यूजर मुझे करस्पॉन्डिंग आईडी के या ईमेल के करस्पॉन्डिंग मिलता है वो मैं रिटर्न कर दे रहा हूँ। अगले वीडियो में हम डेटाबेस के कंसेप्ट्स को समझेंगे, सिंपल सिंपल क्वेरीज रन करके देखेंगे, डेटाबेस को इंस्टॉल करेंगे। तो एक बार जब हमें डेटाबेस के फंडामेंटल समझ में आ जाएंगे थ्योरेटिकल पर्सपेक्टिव से, तो उसके बाद हम ये सारा का सारा डाटा जो हमने अभी मेमोरी में सेव किया है इसको हम डेटाबेस में सेव करेंगे। तो इस तरीके से हमारा डाओ वाला मॉड्यूल भी बिल्कुल कंप्लीट है। अब हमारी एप्लीकेशन बिल्कुल कंप्लीट है, हम इसको रन करते हैं। तो रन करने के लिए यहाँ पे दो इंपॉर्टेंट बात है, एक तो हमें पोर्ट का एनवायरनमेंट वेरिएबल सेट करना है और एक हमें सीक्रेट की सेट करनी है। तो अब इन दोनों को हम कैसे करेंगे, सिंपल सा है, एक्सपोर्ट कर दो दोनों वेरिएबल्स को अपने टर्मिनल में जाके, और एक्सपोर्ट करने के बाद मैं यहाँ पे npm run start command चला देता हूँ और स्टार्ट कमांड चलाने के बाद हमारा सर्वर लिसन करने लग गया है। अब इसके बाद मैं पोस्टमैन में जाता हूँ और ये जितने भी यूज केसेस हमने डिस्कस करें हैं सबको टेस्ट कर लेता हूँ। सबसे पहले मैं यहाँ पे यूजर को रजिस्टर करता हूँ। तो यूजर को रजिस्टर करने के टाइम पे मैं यहाँ पे उसके रिलेवेंट डिटेल्स को फिल कर रहा हूँ और मैंने जैसे ही यहाँ पे सेंड किया हमको सक्सेसफुल रजिस्ट्रेशन ओके आ गया, मतलब यूजर रजिस्टर हो चुका है। रजिस्टर होने के बाद अगर मैं ये सेम कॉल को दोबारा से सेंड करता हूँ तो हमारे सर्वर ने हमें रेस्पॉन्स रिटर्न कर दिया है कि ये वाला ईमेल ऑलरेडी रजिस्टर्ड है। तो यहाँ से आप ईमेल यूनिकनेस का चेक लगा रखा था जो हमने, वो यहाँ पे हमारा टेस्ट हो गया है। इसके बाद मैं यहाँ पे लॉगिन करता हूँ। तो लॉगिन करने में मैं यहाँ पे ईमेल और पासवर्ड सेंड कर रहा हूँ। अगर मैं यहाँ पे पासवर्ड को इनकरेक्ट सेंड करता हूँ तो हमें यहाँ पे एरर मिलेगी। अगर मैं यहाँ पे एक ऐसा ईमेल यूज करता हूँ जो कि हमारे सिस्टम में एग्जिस्ट ही नहीं करता तो भी हमें एक एरर मिलेगी रेस्पॉन्स में। और ये दोनों के दोनों है हमारे फेल वाले केसेस। इसका जो सक्सेस वाला केस होगा उसमें हमें Access Token मिलना चाहिए। तो करेक्ट ईमेल और करेक्ट पासवर्ड को यूज करके अगर मैं रिक्वेस्ट सेंड कर रहा हूँ तो हमें यहाँ पे Access Token भी मिल रहा है रेस्पॉन्स में। अब नेक्स्ट हम प्रोफाइल इंफॉर्मेशन को टेस्ट करते हैं। प्रोफाइल इंफॉर्मेशन के लिए अगर मैं यहाँ पे रिक्वेस्ट सेंड करता हूँ तो मुझे यहाँ पे एरर मिल गई है, मतलब कि मैंने यहाँ पे कोई ऑथराइजेशन हेडर लगाया ही नहीं है। तो जो भी Access token हमें मिला है उसको मैं ऑथराइजेशन हेडर में सेट कर देता हूँ और फिर अगर मैं रिक्वेस्ट सेंड करता हूँ तो हमें यहाँ पे यूजर की प्रोफाइल भी रेस्पॉन्स में मिल गई है। यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि बाहर से यूजर को देखने में पता भी नहीं चलता कि डाटाबेस में डाटा सेव हुआ है या नहीं हुआ है। अगर मैं अपनी एप्लीकेशन को स्टॉप करके वापस से स्टार्ट करता हूँ और अगर मैं फिर से लॉगिन करने का ट्राई करता हूँ तो यहाँ पे लॉगिन फेल हो जाएगा, क्योंकि जो भी डाटा मैंने मेमोरी में सेव करा था वो सारा का सारा डाटा खत्म हो गया जब मैंने सर्वर को किल किया। तो यहाँ पे आपको डाटाबेस का सिग्निफिकेंस समझ में आ रहा होगा। डाटाबेसेस हमारी एप्लीकेशन को स्टेट रिमेंबर करने की पावर देती है कि पहले ये हुआ था, फिर ये हुआ था, फिर ये हुआ था। आप डाटाबेसेस को यूज करके टाइम के किसी एक मोमेंट को कैप्चर करके सेव कर सकते हो। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर ऐसा है तो लाइक बटन को क्लिक कर दो। अगर आज के code को लेके आपको कोई भी डाउट है तो नीचे कमेंट सेक्शन में पोस्ट कर दो। ये सारा का सारा code आपको गिटहब पे भी अवेलेबल है, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। आप क्या करो, code को डाउनलोड कर लो और खुद रन करने का ट्राई करो और उसमें चेक करो कि सारे यूज केसेस सही चल रहे हैं या नहीं चल रहे हैं। अगर आपको code को समझने में कोई दिक्कत आ रही है तो नीचे कमेंट सेक्शन में पोस्ट कर दो। तो मिलते हैं अगले वीडियो में गाइस, टेक केयर।